हाई एवरीवन वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल आप सब कैसे हो होप यू आ डूइंग विल मैं हूं मौशमी और आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक काजल शेयर करने वाली हूं जो की कलर बार बैंट से है तो सबसे पहले मैं आपको इसका नाम बता देती हूं यह है कलरवार इंटेंसली रीच काजल यह आप देख सकते हो यह है वो काजल इसको मैंने अभी तक जो है ओपें नहीं किया है मैं इसका फर्स्ट इंप्रेशन आपके सामने दूंगी इसके विशे में कुछ और जानकारी मैं आपको दे देती हूं तो यह जो है इसमें 12 आवर्स तक रहती है प्योर ब्लैक कलर की यह काजल है वाटर प्रूफ है स्मज़ प्रूफ एंड ट्रांसपर रेसिस्टेंट भी है और यहां पर लिखा हुआ है यह 100 परसेंट जो है वेगन प्रोडेक्ट है क्वेल्टी फ्री है और यह डर्माटोलोजिकली भी टेस्टे और इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो 3 एर है और इसकी जो प्राइस है यहां पर मेंशन की हुई है 170 रुपीज है इसमें मुझे कोई भी डिसकाउंट नहीं मिला है तो यह तो हो गए इसके विशे में कुछ जानकारी और इसमें जो प्रोडेक्ट कॉंटिटी है वो 0.30 ग्रा मैं आपके सामने इसको एपलाई करके इसका जो पिग्मेंटेशन है वो दिखाती हूं तो यह है कलर बार का इंटेंसली रिच काजल लॉंग लास्टिंग अप्टू 12 आवर प्योर ब्लैक कलर वाटर प्रूफ स्मच प्रूफ एंड ट्रांस्पर रेसिस्टेंट अप्तोमो एंटेंट पे लिखा हुए है इहां पे लिखा हुए है इंटेंसिफाई यूर आइस वीफ। इंटनेशी रिच काजल विच ओवेकनेशन अड मिच अनडिभन आ इस विध। अल्टिमेट प्रूफ सीशन ग्रूफ दूुड्रीच अषब थे, अटूमेट अधे नूट्र लुक देती है, effortless glide, just a single swipe, तो यह सब कुछ यहां पर लिखा हुआ था और यहां पर इसके जो है, कुछ main ingredient mention किये हुए है, इस काजल में moisturizing ingredient है, और यहां नीचे में इसकी product quantity price के साथ mention की हुई है, और नीचे कुछ और भी detail है, जिसमें लिखा हुआ है waterproof, 100% vegan product, dermatologically tested है, और cruelty free product है, तो आपने इसका close view तो देख लिया, अब चली मैं इसको खोल लेती हूँ, सबसे पहले, यह जो है, यहां से open होती है, यह आप देख सकते हुआ, यह पूरी तरह seal pack है, यहां से open होती है, यह आप देख सकते हो, यहां पे जो है, काफी colors दिये हुए हैं, और यह जो है, काजल यहां पे है, और यह मैंने काजल को अंदर से जो है, निकाल लिया, अंदर से जो है, इसकी main packaging भी मैं आपको दिखा देती हूँ, see, यहां पे color पर mention किया हुआ है, और यहां पे back side में भी इसके detail लिखे हुए हैं, और इसमें जो है, इतनी product quantity है, see, और यह जो है, इस तरह rotate way में बंद हो जाती है, इसका pigmentation भी मैं आपको दिखा देती हूँ, अपने हाथों पे, यह काफी smoothly glide होती है, बहुत ही smooth है, see, तो आपने हाथों पे इसका pigmentation देख लिया, अब मैं आपको अपनी आखों में भी apply करके इसका pigmentation दिखा देती हूँ, तो चलिए इसको apply कर लेती हूँ मैं, मेरी दोनों आखों में आपको फर्क दिख रही है, इसको मैं अपर वाटर लाइन में भी apply करूँगी, कुछ इस तरीके से, जिससे की आखों का लुक जो है, और भी अच्छी हो जाती है, का अच्छी होथी है? का अच्छी हैा? यह का अच्छी होभी दोची होगी है, यह उसक bebivalुट में अच्छी है? कर दों क Weight I Day 5th 1ot, इसक्यास बप्रेंग 18 से, क्यों के में तर 3 1967 मानः 5ile है, अब इस आख में भी मैं अप्लाई कर लेती हूँ काफी पिग्मेंटेड है ये काजल और बहुत ही स्मूथली कलाईड हो रही है लोवर लैश लाइन में तो आप इसली लगा लेते हों फ्रेंड्स लेकिन अपर लैश लाइन में लगाने के लिए आप पहले अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर ले धीरे धीरे से प्रैक्टिस करें तो आपको आजाएगी और अपर लाश लाइन में काजल को एपलाई करने से आखो का लुक और भी ज्यादा बहतर हो जाती है कि अच्छी यह काजल है बहुत ही पिग्मेंटेड है अब देख लेते हैं यह कितना स्मज़ प्रूफ है यह स्मज़ होती है या नहीं यह देखें गाईज यह बिल्कुल भी स्मज़ नहीं हो रही है तो इसका डेमो देखने के बाद अगर आप इसको पर्चेस करना चाहो तो लिंक में नीचे दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप वहां से इसको पर्चेस कर सकते हैं कैशल यह बहुत अच्छी लगी आप भी इसको ले सकते हूं तो यह था मेरा आज का प्रोडर्यक्ट रिवीउ आई होप आज का वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा और अगर आज का वीडियो आपके-लिए göraile और दोस्तों थैंकियू so मजज और मेरे चानल पर आपको इसी तरह के मेक अप्रोड़क्स की यृव्यूज और सकीन केर प्रोड़क्स की रिव्यूज देखने को मिलेंगे और कुछ make-up tutorial भी देखने को मिलेंगे कुछ haul videos भी है तो thank you so much thanks for watching bye bye